Welcome to PNB mind power channel, a channel to kiss new life. दोस्तों, आज मैं एक प्रश्न को लेके आया हूँ और इस प्रश्न पर चर्चा करने से आपको हिस्ट्री का मॉडर्न सेक्शन में फ़ायदा होगा और जीएस का जो BPSC जीएस होता है उसके पेपर वन में सेक्शन वन का आपको लाभ पहुंचेगा। और गांधी जी पर जब भी कोई प्रश्न होता है वो इम्पोर्टेंट होता है और हमेशा पूछा जाता रहा है। आज मैं बात कर रहा हूँ स्वतंत्रता संघर्ष में गांधी जी का योगदान। यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रश्न का जो मैं उत्तर देने जा रहा हूँ उस उत्तर को आप कई तरीके से यूज कर सकते हैं, या तो पूरा पूरा यूज कर सकते हैं या फिर उसको कट करके यूज कर सकते हैं। ये तो आप अपने तरीके से कर सकते हैं। मेरा फोकस इस बात पर है कि कहा जाता है स्टूडेंट को कि आप अपने शब्दों में उत्तर दें, छोटे-छोटे पैराग्राफ होने चाहिए, आंसर आपके कॉम्पैक्ट होना चाहिए, डाटा फैक्ट की भरमार न करें, डाटा फैक्ट इस तरह से न प्रस्तुत करें कि असहज लगने लगे, रुचि समाप्त हो जाए, मतलब रुचिकर होना चाहिए, महत्वपूर्ण बातें नहीं छूटनी चाहिए और एक संतुलित निष्कर्ष होना चाहिए। तो ऐसे काफ़ी डिमांड होते हैं कि आपके उत्तर में होने चाहिए। बट जो नए कैंडिडेट होते हैं उनको अजीब सा तकलीफ महसूस होता है कि आखिर ये कैसे किया जाए, कॉम्पैक्ट आंसर भी देते हैं, दे दें, फिर डाटा कौन सा दें, कौन सा छूट छोड़ दें, कैसे दें, तो बहुत तरह का प्रॉब्लम उन्हें महसूस करना पड़ता है। और सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि जब ये सिर्फ इंस्ट्रक्शन दे दिए जाते हैं, डिमांड कर दिए जाते हैं और टीचर कोई मॉडल आंसर नहीं देते हैं तो उसमें दिक्कत होती है। अगर मॉडल आंसर दे दिया जाए तो इन बिंदुओं को उसमें खोज कर समझा सकता है। तो यही प्रयास मैं कर रहा हूँ जिससे कि नए कैंडिडेट को लाभ हो। और ये ऐसा टॉपिक है जो अक्सर पूछा जाता है, तो इस पर मैं इसका आंसर देने जा रहा हूँ। आप आंसर को ध्यान से सुनिएगा। इसके लिए मैंने क्या किया है, और आप जो भी नए लोग हैं उनको करना चाहिए कि पूरे आंसर को कुछ बिंदुओं पर सजा लेना चाहिए। मतलब आप पूरा आंसर पढ़िए और, और प्रत्येक पैराग्राफ के लिए एक एक पॉइंट डिसाइड कर लीजिए। उन पॉइंट्स को क्या करें आप आ, मतलब याद कर लें और उसको डील करें। पहले आप स्पोकन यानी बोल कर डील करें, फिर घर पर लिख करके डील करें। इससे आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कई लोग कभी कभी नए लोग थोड़ा सा रटने लगते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। समझना है और आपको भाषा पर पकड़ होनी चाहिए, राइटिंग स्किल तो डेवलप हो ही जाएगा। तो चलिए मैं इस पर जो बनाया हूँ, देखिए, इसमें मैंने इस आंसर के लिए मैंने आपको थर्टीन पॉइंट बना दिए हैं। अब प्रत्येक को मैं डील कर रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा और जब ध्यान से सुनेंगे तो आपको याद भी होगा। और इसका उत्तर ये नहीं मैं कर रहा हूँ कि हूबहू लिखेंगे, बस एक मॉडल है जो आपको मदद करेगा। नए लोग के लिए काफ़ी अच्छा है और इसके वो बैठ कर सुनने की आवश्यकता नहीं, काफ़ी आपको टाइम नहीं किल करना है। जब कभी आप किचन में हो या इधर उधर हो, दूसरा काम में बिजी हो तो बस सुन सकते हैं, याद सा हो जाएगा और मदद करेगा। जिसकी राइटिंग स्किल अच्छी हो या हिंदी का पकड़ ठीक ठाक हो, उनको मदद करता है। और हाँ, एक बार बैठ के ज़रूर आप इसको लिख लेंगे, समझ लेंगे। चलिए, पॉइंट नंबर जो पहला होगा भूमिका देते हैं। हर प्रश्न में भूमिका देते हैं। भूमिका भी छोटा होना चाहिए, ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। 1920 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की बागडोर महात्मा गांधी के हाथों में रही। इस दौरान उन्होंने अपने अभूतपूर्व तकनीकियों के द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन को शिखर तक पहुंचाकर ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता हासिल की। अब दूसरे पैराग्राफ में है आंदोलन की प्रकृति में बदलाव। गांधी के आगमन के बाद राष्ट्रीय आंदोलन की प्रकृति में भी भारी बदलाव आया। अब आंदोलन केवल शिक्षित मध्यम वर्ग तक सीमित नहीं रहा। इन बदलावों के कारण इन बदलावों के कारण ही राष्ट्रीय आंदोलन एक पूर्ण जन आंदोलन के रूप में विकसित हो सका। इसका प्रथम उदाहरण 1920-22 का असहयोग आंदोलन तथा सर्वोत्कृष्ट उदाहरण 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन था। तीसरा पॉइंट है अल्पसंख्यक से बहुसंख्यक बनी कांग्रेस पार्टी। 9 जनवरी 1915 ईस्वी को दक्षिण अफ्रीका से स्वदेश लौटने के बाद गांधी गांधी जी देश के विभिन्न हिस्सों, विशेषकर ग्रामीण भारत का दौरा किए। उन्होंने पाया कि अठारह सौ पचासी ईस्वी में स्थापित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने 30 वर्षों के कार्यकाल में बहुसंख्यक भारतीय जनता को राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा से जोड़ने में असफल रही है। इस तीसरे में ये आप ये भी जोड़ सकते हैं, आप शुरू में अपने तरफ से भी काफ़ी कुछ जोड़ना है आपको। गांधी जी ने सबसे पहले निर्णय लिया कि देश की ग्रामीण जनसंख्या के सामाजिक और आर्थिक पहलुओं का विस्तार से अध्ययन किया जाए और इसी क्रम में, इसी उद्देश्य से उन्होंने संपूर्ण भारत की यात्रा की। इसको भी आप जोड़ सकते हैं। चलिए चौथे पॉइंट पर आते हैं।
चौथा पॉइंट है व्यापक जनसमूह कांग्रेस से जुड़े। गांधी जी ने व्यापक जनसमूह को कांग्रेस से जोड़ा। तो इसमें लिखेंगे, अतः सर्वप्रथम गांधी जी ने कांग्रेस की नीतियों, सिद्धांतों और कार्यक्रमों के विसंगतियों को दूर कर उसका जनाधार विस्तृत करने पर विशेष ध्यान दिया। कृषक, श्रमिक, जमींदार, पूंजीपति, व्यापारी, सामान्य जनता, हिंदू मुसलमान तथा उच्च वर्ग जैसे विकृत हित समूहों की मांगों व अपेक तथा अपेक्षाओं में संतुलन बनाया। इस प्रकार जनता के व्यापक समूह को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने में गांधी जी सफल रहे। अब जैसे मैंने बताया कि ये तो मैं आंसर दे रहा हूँ, आप थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं और कैसे चेंज करना चाहिए। ये देखिए बिगनर्स के लिए है, जिनको आता है उनके लिए क्या दिक्कत है। जैसे आप ये लिख सकते हैं शुरू में, सबसे पहले गांधी जी ने स्वतंत्रता संग्रह की, स्वतंत्रता संघर्ष की अग्रदूत बन रही कांग्रेस पार्टी में आंतरिक तथा बाह्य सुधार करने की सफल कोशिश की। और उसके बाद फिर लिख दीजिए, गांधी जी ने कांग्रेस की नीतियों, सिद्धांतों और कार्यक्रमों के विसंगतियों को दूर कर उसका जनाधार विस्तृत करने पर जोर दिया। फिर आगे जो मैंने बताया उसको कर सकते हैं। मतलब आप एक प्रश्न को देखेंगे और उसके बाद से जो है उत्तर जो है जब लिखेंगे तो हम जो उत्तर दे रहे हैं उसमें उसको एक आधार बनाकर थोड़ा बहुत परिवर्तन कर सकते हैं। चलिए पांचवें पॉइंट की तरफ चलते हैं। पांचवा है सत्याग्रह के तरीकों की खोज। अत्याचार एवं अन्याय के विरुद्ध उन्होंने सभी जगह सत्य, अहिंसा और सत्याग्रह अर्थात सरकार के प्रति अहिंसात्मक असहयोग की नीति अपनाई। उन्होंने सत्याग्रह के अनेक तरीकों की खोज की, जैसे असहयोग, सविनय अवज्ञा, हिजरत, उपवास, हड़ताल और बहिष्कार। अहिंसा के प्रयोग ने जनता के व्यापक समूह को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ दिया। महिलाओं ने भी इसी कारण से बड़ी संख्या में इसके हिस्सेदारी बन गई। महिलाओं, सॉरी, यहाँ लिखेंगे महिलाओं की बड़ी संख्या इसी कारण से राष्ट्रीय आंदोलन की तरफ उन्मुख हुई। अब छठा है पॉइंट है चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह तो चर्चा बहुत ज़रूरी है और इस पर BPSC G S में फुल क्वेश्चन पूछ सकता है।
1917 से 20 ईस्वी के बीच गांधी ने देश के विभिन्न हिस्सों के किसानों तथा मजदूरों के आंदोलन को नेतृत्व प्रदान किया और इस तरीके से उन्हें राष्ट्रवादी धारा में जोड़ने का प्रयास किया। इस दिशा में चंपारण सत्याग्रह प्रमुख है। चंपारण के गांव में 1917 में यूरोपीय जमींदारों के विरुद्ध गांधी जी ने किसानों के आंदोलन का नेतृत्व किया और अंततः जबरन नील की खेती वाली तीन कठिया व्यवस्था को समाप्त कराकर किसानों को राहत दिलाई। सातवां पॉइंट है खेरा तथा मील मजदूर। ये सिर्फ याद रखने के लिए शॉर्टकट में लिखा हुआ है। गांधी ने, गांधी जी ने 1918 ईस्वी में गुजरात के खेरा जिले में लगान की छूट के लिए किसान आंदोलन का संचालन किया। सन 1918 में ही अहमदाबाद में मिल मालिकों के विरुद्ध उन्होंने आवाज़ उठाई। मजदूरों की मजदूरी में 35% वृद्धि कराने में सफल रहे। इन आंदोलनों की आंशिक सफलता ने गांधी जी को 1919 तक राष्ट्रीय स्तर पर प्रमुख नेता के रूप में स्थापित कर दिया। उसके बाद है आठवां पॉइंट, रॉलेट एक्ट का विरोध। यह आठवां पॉइंट है। अभी तक गांधी, गांधी जी ब्रिटिश सरकार के सहयोगी थे, परंतु प्रथम विश्व युद्ध रॉलेट एक्ट में सहयोगी गांधी को असहयोगी बना दिया। यहाँ है कि प्रथम विश्व युद्ध में जो गांधी जी सहयोगी थे, उस गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के कारण खुद को ब्रिटिश गवर्नमेंट का, ब्रिटिश सरकार का असहयोगी बना दिया। मार्च 1919 ईस्वी में गांधी ने जब रॉलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह का नारा दिया, तब यह भारत में देशव्यापी संघर्ष छेड़ने का उनका पहला प्रयत्न था। इसको फिर से सुन लीजिए, थोड़ा गड़बड़ हो गया था। अभी तक गांधी जी ब्रिटिश सरकार के सहयोगी थे, उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध में ब्रिटिश सरकार को अपना सहयोग दिया था, लेकिन रॉलेट एक्ट के कारण वो गांधी के रॉलेट, रॉलेट एक्ट के कारण गांधी जी अब असहयोगी बन चुके थे। मार्च 1919 ईस्वी में गांधी जी ने जब रॉलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह का नारा दिया, तब यह भारत में देशव्यापी संघर्ष छेड़ने का पहला प्रयत्न बन गया।
अब इसमें है नौवें पॉइंट में तीन बड़े आंदोलन, एक तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, एक है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, एक है क्विट इंडिया। इसमें लिखेंगे, इसके बाद आज़ादी प्राप्ति हेतु गांधी जी ने कांग्रेस के नेतृत्व में देश में तीन व्यापक जन आंदोलनों और सहयोग आंदोलन ब्रैकेट में लिख देंगे 1920 से 22, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 टू 34 और भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी टू को आयोजित किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन को आयोजित किया। इन तीन आंदोलनों आंदोलनों के कार्यक्रम और क्षेत्रीय विस्तार में विभिन्नता हो सकती है, किंतु राजनीतिक लक्ष्य एक था और वह था स्वराज की प्राप्ति। वह था के लिए आप डैश दे देंगे। दस नंबर पॉइंट है आंदोलन का सर्वांगीण विकास। यद्यपि गांधी के राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य स्वराज की प्राप्ति था, परंतु उन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन को सर्वांगीण विकास के लिए प्रयत्न किया। इसके लिए अनेक रचनात्मक सामाजिक और आर्थिक कार्यक्रम कार्यक्रमों का प्रतिपादन किया। छुआछूत का विरोध कर अछूतों का उद्धार किया, नारियों का उत्थान किया, चरखा, हथकरघा, खादी, ग्रामोद्योग आदि चलाकर जनता में स्वावलंबन और राष्ट्रवाद का विकास किया। ग्यारहवां पॉइंट है सांप्रदायिक एकता। इसमें दो पॉइंट डील करना, उन्नीस सौ बीस बाईस का खिलाफत आंदोलन और नोआखली। भारत से अंग्रेजी राज्य के प्रभाव को समाप्त करने में गांधी जी के उपर्युक्त कार्यक्रमों का विशेष योगदान था। इसके अतिरिक्त गांधी जी ने हिंदू मुस्लिम एकता पर बल देकर भी राष्ट्रीय आंदोलन को मजबूत करने का प्रयास किया। इसी क्रम में 1920-22 का खिलाफत आंदोलन एक ज्वलंत उदाहरण बना। सन 1946 ईस्वी के हिंदू मुस्लिम दंगे में नोआखोली जाकर सांप्रदायिक एकता कायम करने के पीछे गांधी जी का मूल उद्देश्य यही था। और बारहवां पॉइंट है गांधी गांधीवादी आंदोलन की आलोचना। कुछ आलोचकों ने गांधी जी के कार्यों की आलोचना भी की है। कुल कुछ आलोचकों ने गांधी जी के कार्यों की आलोचना भी की है। उन्होंने असहयोग और सविनय अवज्ञा जैसे व्यापक आंदोलन को पूर्व निर्धारित मांगों से कम पर बीच में वापस लिए जाने को गांधीवादी कमजोरी के रूप में देखा है, किंतु यह कमजोरी न होकर किंतु यह कमजोरी न होकर गांधीवादी रणनीति का एक हिस्सा ही थी। संघर्ष, विराम, संघर्ष की रणनीति द्वारा गांधी जी ने जनता के मनोबल को बरकरार रखा। गांधी ने ब्रिटिश साम्राज्यवादी शासन की मजबूत स्थिति को देखते हुए ऐसा किया। एक सोची समझी रणनीति के तहत दीर्घकालीन लक्ष्य उन्होंने तय किए थे और उसी लक्ष्य के अनुसार वो काम कर रहे थे, उसी रणनीति के अनुसार वो काम कर रहे थे। गांधी पर यह भी आरोप लगाया जाता है कि वे भारत विभाजन को रोक नहीं सके। अब अंतिम बिंदु है जो तेरह नंबर पर संतुलित निष्कर्ष देना है। कैसे लिखेंगे? यह सही है कि कुछ अवसरों पर गांधी को, गांधी जी को विफलता का भी मुंह देखना पड़ा, परंतु इससे गांधी जी का महत्व कम नहीं हो जाता। गांधी की सफलता इस बात में छिपी हुई थी कि उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन को एक जनसाधारण आंदोलन के रूप में तब्दील कर दिया। इसका परिणाम यह हुआ कि उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी के बाद ब्रिटिश सत्ता को यह मानने पर बाध्य होना पड़ा कि भारतीय जनता अब ब्रिटिश शासन की दासता को स्वीकार करने के लिए तनिक भी तैयार नहीं है। अंततः मजबूर होकर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में उन्हें भारत को आज़ाद करना पड़ा। यह आज़ादी गांधी जी के महान योगदान को अविस्मरणीय बना दिया। सॉरी, यहाँ बोलेंगे इस आज़ा-, इस आज़ादी ने गांधी जी के महान योगदान को अविस्मरणीय बना दिया। और इस प्रकार से यह आंसर समाप्त हो जाएगा। ये मैंने एक मॉडल आंसर देने की कोशिश की है, सहज शब्दों में और अपने शब्दों में देने की कोशिश की। आप जब इसको पूरा लिख लेंगे सुन करके फिर आपको अच्छा लगेगा। मैंने काफ़ी धीमे धीमे बताया है ताकि आपको दिक्कत नहीं हो लिखने में। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर कुछ अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करेंगे और इसे नए लोगों को आप फॉरवर्ड कर देंगे, शेयर कर देंगे और बेल आइकन को आप प्रेस कर लेंगे। और फिर मिलते हैं आगे के वीडियो में। थैंक्स।